Welcome back to Beenavlogs guys. आप सभी प्यारे व्यूअर्स का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं ये मोमोज़ की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। मैंने इस वीडियो में मोमोज़ के सात अलग अलग डिज़ाइन शेयर किए हैं, जो कि बहुत ही लाजवाब हैं। इसमें से अगर कोई डिज़ाइन आपने नहीं बनाया है तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। और उसी के साथ मैंने मोमोज़ के साथ खाई जाने वाली सुप्रसिद्ध लाल तीखी चटनी भी मैंने बनाई है, जो कि मैंने लाल तीखी चटनी की भी रेसिपी शेयर की है। वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिए। एक कमेंट के ज़रिए अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए। अगर मेरी वीडियो को कोई नई व्यूअर्स देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। बगल में नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी ऑन कर दीजिए ताकि मेरी आने वाली हर नई अपलोड्स की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। लाजवाब रेसिपी है। अगर इसमें से आपने कोई भी डिज़ाइन नहीं बनाया हो तो आप भी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिए। चलिए सबसे पहले हम मोमोज़ के लिए आटा लगाएंगे। आटा लगाने के लिए मैंने 1-कप मैदा लिया है और साथ में मैंने 1-छोटा चम्मच मैंने नमक लिया है। नमक और मैदे को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। अब थोड़ा-थोड़ा सा पानी डाल के हम अच्छा सा आटा लगाएंगे। आटा लगाने के लिए ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा गीला या बहुत ज़्यादा सख्त हमें आटा नहीं बनाना है। जिस तरह हम चपाती के लिए आटा बनाते हैं उसी तरह का हमें आटा तैयार करना है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा आटे का डो हमने तैयार कर लिया है। इसे मैं एक बाउल में 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देती हूँ। जब तक आटा सेट होता है तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग तैयार करने के लिए मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स रेडी कर लिए हैं। सबसे पहले एक पैन गरम कर लेंगे। पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल गरम कर लेंगे। ऑयल गरम हो गया है। इसमें हम 1-छोटा चम्मच जीरा डाल देते हैं। उसी के साथ 1-बड़ा चम्मच मैंने अदरक और लहसुन दरदरा कूट के रखा है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। उसी के साथ 3 हरी मिर्च मैंने कटर में मैंने बारीक काट ली है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। फ्राई कर लेंगे अच्छी तरह से। फ्राई हो गए, गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और फ्राई किए हुए मसालों को मिक्सिंग बाउल में डाल देंगे। मिक्सिंग बाउल में मैंने पहले से ही एक बड़ा बाउल मैंने कैबेज पत्ता गोभी ग्रेट करके रखा है, उसी में मिक्स कर लेंगे। साथ में एक छोटा बाउल मैंने फ्रोज़न मटर भिगो के धो के रखे हैं, उसे भी ऐड कर लेते हैं। साथ में 2 बड़े प्याज मैंने ग्रेट करके पानी निचोड़ के रखे हैं, उसे भी ऐड कर लेते हैं। साथ में हाफ टी स्पून मैंने तीखी लाल मिर्च पाउडर लिया, उसे भी ऐड कर लेते हैं। और उसी के साथ 1 बड़ा चम्मच नमक और एक छोटा बाउल कटा हुआ धनिया और उसी के साथ 1 बड़ा गाजर ग्रेट किया हुआ उसे भी ऐड कर लेते हैं। साथ में 4 छोटे छोटे शिमला मिर्च मैंने ग्रेट करके एक बाउल में रखे हैं। इसे अच्छी तरह से हाथों से निचोड़ के हम मिक्सिंग बाउल में डालेंगे, क्योंकि शिमला मिर्च में और प्याज में पानी बहुत रहता है। अगर हमने बिना निचोड़े डाल दिया तो स्टफिंग ख़राब हो जाएगी, गीली हो जाएगी, मोमोज बनाने में तकलीफ़ होगी। अब इसे हम साइड रख देते हैं, सब्जी बनाने के काम आएगा पानी। और अब हम इसमें एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर भी मिला के अच्छी तरह से सारे इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। स्टफिंग एकदम रेडी है, इसे साइड रख देते हैं। तब तक हम मोमोज़ के लिए चटनी तैयार करते हैं। चटनी बनाने के लिए एक पैन गरम करने मैंने गैस में रख दी है। पैन में हम 1 बड़ा चम्मच ऑयल डाल देंगे। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें 24 मैंने छोटी-छोटी लहसुन की पंखुड़ियाँ फ्राई करने के लिए डाल दी हैं। और 1 बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट पहले से ही बना था, उसे भी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपको लहसुन ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है तो थोड़ा सा आप कम कर सकते हैं। अब उसी के साथ एक बड़ा प्याज मैंने बड़े टुकड़ों में काट के रखा है, उसे भी मिक्स कर लेते हैं और फ्राई कर लेते हैं। साथ में एक छोटा चम्मच मैंने मिक्स सब्जी मसाला लिया है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। उसी के साथ एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। और उसी के साथ एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लिया है, इससे कलर अच्छा आएगा चटनी का। और उसी के साथ एक छोटा चम्मच नमक लिया है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। और तीन बड़े चम्मच मैंने तीखी लाल मिर्च को पहले फ्राई करके मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बनाया है, उसे भी ऐड कर लेते हैं। अगर आप मिर्ची के पाउडर की जगह पे साबुत मिर्ची अगर यूज़ कर रहे हैं तो 10 से 12 मिर्ची आप डाल सकते हैं। मैंने ये पाउडर तैयार करने के लिए 10 लाल मिर्च का इस्तेमाल किया है। मसालों को थोड़ा सा छटका लेंगे। इस तरह से अगर आप कर सकते हैं तो करिए, अदरवाइज़ अगर आपको इस तरह नहीं जमता है तो मसालों को बिल्कुल मत छटकाइए। अगर गरम गरम बदन पे पड़ गए तो जल सकता है। मसाले एकदम रेडी हैं। गैस की फ्लेम को थोड़ा सा कम करके हम इसमें दो टेबलस्पून पानी डाल के मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इससे मसाले अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएँगे। मसाले रेडी हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं। मसाले ठंडे करके हम चटनी मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। अब हमने जो आटा तैयार करके रखा है उसे देख लेते हैं।
आटा बहुत अच्छा सेट हो गया है, इसे निकाल लेते हैं और मैं इसे बोर्ड में रख लूँगी। बोर्ड में रख के हम थोड़ा सा मसल लेते हैं आटे को। अब हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा के दोनों हाथों से हम आटे को मसल के छोटी छोटी इसकी लुइयाँ तैयार करेंगे। जिस बाउल में मैंने आटे को सेट करने रखा था, उसी में छोटी छोटी लुइयाँ बना के मैं सारे लुई रख दूँगी। जिस तरह हम पूड़ी के लिए छोटी छोटी लुइयाँ बनाते हैं, उसी तरह के हमें तैयार कर लेनी है। अब एक छोटा सा पेड़ा मैं हाथ में लेके एक पूड़ी तैयार करूँगी। मैदा हमें अच्छी तरह से लगा लेना है। अगर कभी मैदा कम लगाया आपने और पूड़ी बनाते टाइम चिपकती है तो उसमें थोड़ा सा मैदा हम ज़्यादा लगा सकते हैं। पूड़ी बनाते टाइम हमें ध्यान रखना है, मोमोज़ की जो पूड़ी हम तैयार करते हैं उसका चारों तरफ जो रहता है, चारों कोने उसके एकदम पतले हमें फैलाने हैं। बीच का हिस्सा अगर थोड़ा थिक भी रहेगा तो प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि उसमें हमें स्टफिंग डालनी है तो कोई इशू नहीं है। लेकिन जो चारों तरफ के जो कोने रहते हैं उसे एकदम पतला करना है ताकि चिपकने के लिए आसानी पड़े। मैंने पूड़ी बहुत पतली बेली है, जैसे कि आप देख सकते हैं। जितनी पतली पूड़ियाँ होंगी खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी होंगे मोमोज़, क्योंकि उसमें स्टफिंग ज़्यादा रहेगी और मैदा का बहुत कम यूज़ होगा। अब हम इसमें दो चम्मच स्टफिंग डाल के दोनों हाथों का यूज़ करेंगे और इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। अगर किसी को नए व्यूअर्स हैं जिनको मोमोज़ बनाना नहीं आता है तो आप मेरी वीडियो से मोमोज़ बनाना सीख सकते हैं। अब बीच में ला के इसे थोड़ा सा घुमा के ऊपर का हिस्सा नीचे की तरफ फोल्ड कर देंगे। जैसे कि हम देख सकते हैं मोमो तैयार है। इसे हम बोर्ड में रख देते हैं। अब उसी तरह से दूसरा भी तैयार करेंगे। अलग अलग मैंने सात डिज़ाइन आपके साथ शेयर किए हैं। अब दोनों परतों को लेके बीच में हम फोल्ड करेंगे और एक साइड से हम इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे। एक हाथ से हमें इसे फोल्ड करते जाना है। थोड़ा सा नज़दीक नज़दीक हम लेंगे। बीच का हिस्सा जो आता है उसी में हमें एकदम नज़दीक लेना है और ऊपर का जो बचा हुआ हिस्सा है उसे हम प्रेस करके दोनों हाथों से दबा के बंद कर देंगे। देखिए एकदम रेडी है मोमोज़। और एक डिज़ाइन आपके साथ मैं शेयर करती हूँ। इसी तरह मैंने अलग अलग सात डिज़ाइन आपके साथ शेयर किए हैं। I hope कि आपको एक तो डिज़ाइन कोई अच्छा लगे। अब ये भी उसी तरह का डिज़ाइन है, लेकिन इसका जो मैं फोल्ड करूँगी ये थोड़ा सा दूर होगा। वो मैंने थोड़ा नज़दीक किया था, इसे हम थोड़ा सा दूर दूर करेंगे। मोमोज़ के कई सारे डिज़ाइन हैं, उसमें से मैंने सात डिज़ाइन आपके साथ शेयर किए हैं। मेरा मानना ये है कि डिज़ाइन से ज़्यादा अच्छा जो हम रेसिपी बनाते हैं, जो हम इंग्रेडिएंट्स यूज़ करते हैं, वो इम्पोर्टेंट है, उसका टेस्ट अच्छा होना चाहिए। देखिए इसमें ये इस तरह का डिज़ाइन आएगा। अलग अलग डिज़ाइन है, बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन है। I hope कि आप लोगों को भी अच्छे लगे।
अब वापस से स्टफिंग डाल के इसे भी हम बीच में फोल्ड करेंगे और इसे हम जिस तरह से गुजिया या फिर करंजी बनाते हैं, उस तरह का इसमें डिज़ाइन देंगे। साइड का अगर ये ज़्यादा आटा आपको लगता है तो उसे कटर या चाकू से काट के कम कर सकते हैं। और मोमोज़ बनाते टाइम अगर कभी कहीं से ऐसा होता है कि पूड़ी फट जाती है तो वहाँ पे सूखा आटा लगा के उसको वहीं पे दबा देंगे। अब हम इसको एक साइड से इस तरह मोड़ते जाएँगे और ये कॉर्नर से लास्ट कॉर्नर तक से लेके जाएँगे। और लास्ट में जो एक्स्ट्रा बचता है उसे ऊपर की तरफ़ फोल्ड करके पैक कर देंगे। कुछ इस तरह से देखिए कितना अच्छा मोमो तैयार हो गया है। डिज़ाइन खुद के रहते हैं, हमें अपने हिसाब से कुछ भी डिज़ाइन रख लेना है। अब उसी तरह ये भी एक अलग डिज़ाइन है, इसे भी हम फर्स्ट परत को पहले पकड़ेंगे दोनों हाथों से, फिर ऐसे कंटिन्यू एक साइड से फोल्ड करते जाएँगे। मोमोज़ बनाते टाइम दोनों हाथों का यूज़ है। ये थोड़ा सा ज़्यादा काम इसमें होता है, अगर इसमें एक दो जन हो काम करने के लिए तो अच्छा है। अब इसमें हम थोड़ा सा अलग डिज़ाइन देंगे। चारों तरफ़ मोड़ने के बाद इसे फोल्ड करके ऊपर से थोड़ा सा फ्लावर की तरह डिज़ाइन देंगे। जिस तरह हम कभी कोई कपड़े की या किसी पोटली को बांधते हैं ना, उस तरह का पोटली टाइप का डिज़ाइन हो गया है। कितना मस्त लग रहा है। अगर आप में क्रिएटिविटी है तो डिज़ाइन आप खुद दे सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगता है उस तरह का डिज़ाइन दे सकते हैं। इम्पोर्टेंट रहता है स्टफिंग। स्टफिंग का टेस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। मेरे हिसाब से अगर हमने बहुत अच्छा डिज़ाइन दे भी दिया और अगर खाने का टेस्ट अगर अच्छा नहीं है तो डिज़ाइन का कोई मतलब नहीं रहता है। जो इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ कर रहे हैं, स्टफिंग जो हम बनाते हैं, वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, उस पर ज़्यादा हमें फोकस डालना चाहिए। और ये भी एक तिकोना टाइप का डिज़ाइन है, जैसे कि आप देख सकते हैं। एक कोने से दबा के उसको बीच तक लेके जाना है, बीच में से फिर दूसरा साइड का जो फोल्ड है उसे बीचों बीच लेके बीच में लेके आना है, तो ये तिकोना टाइप का बनेगा। उसके बाद तीनों कोनों को एक साइड पे अंगुली से प्रेस करके थोड़ा सा ऐसे चून टाइप का इसमें बना देंगे, हल्का सा डिज़ाइन इसमें आ जाएगा, जो कि देखने में भी अच्छा लगेगा। हम कई सारे डिज़ाइन बना सकते हैं एक ही चीज़ के, कुछ इस तरह से। I hope कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे। ये डिज़ाइन एकदम रेडी है, इसे भी साइड रख लेते हैं।
स्टफिंग अच्छी तरह से भरना है और पूड़ी को ध्यान रखना है, जितनी पतली बना सकते हैं उतना ज़्यादा खाने में मोमोज टेस्टी लगेगा। अब इसको बीच में हम मोड़ेंगे, उसके बाद दोनों साइड से हमें बीचों बीच इसको लेना है। बीच का हिस्सा हमें पकड़ के दोनों कोनों को साइड कर देना है। ये स्क्वायर बॉक्स टाइप का डिज़ाइन बन जाएगा इससे, कुछ इस तरह से। पूड़ियाँ मैंने एक्चुअली बहुत ज़्यादा पतली बना दी। जितनी पतली पूड़ियाँ रहेंगी खाने में उतनी ज़्यादा टेस्टी होंगी, इसीलिए मैंने पूड़ियाँ बहुत ज़्यादा पतली बनाई। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है पूड़ियाँ ज़्यादा पतली हो और स्टफिंग ज़्यादा भर देते हैं तो कई जगह से फट जाती है पूड़ियाँ, तो उसको वहीं पे प्रेस करना है हमें। अब मैंने एक ये पूड़ी का दो टुकड़ा बना दिया है। इसे हम समोसे के शेप में बनाएंगे। बीच में स्टफिंग रख के ये कोने से हमें दूसरे कोने में लेके जाना है और फिर अंगुली के सहारे उसे प्रेस करके दोनों साइड पे पैक कर देना है, कुछ इस तरह से। ये भी एक डिज़ाइन है, इसे आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं या फिर इसे हम थोड़ा सा साइड पे फोल्ड कर देंगे ताकि ये खुले नहीं। जिस तरह हमने पहले भी एक मोमोज़ बनाया था उसी टाइप का इसे भी फोल्ड कर लेंगे। गुजिया का शेप देके गुजिया में जिस तरह से फोल्ड करते हैं उसी तरह से इसे भी फोल्ड करेंगे। बहुत सारे डिज़ाइन हैं, वीडियो बहुत बड़ी बन जाएगी, इसलिए मैंने सात डिज़ाइन मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। आगे चल के जब भी मैं फिर वापस मोमोज बनाऊंगी तो उसमें और कुछ नए नए डिज़ाइन आपके साथ शेयर करूंगी। साथ में डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मोमोज़ की चटनी भी मैं शेयर करूंगी। जैसे कि आप देख सकते हैं सात अलग अलग डिज़ाइन मैंने आपके साथ शेयर किए हैं। मैदे की जब हम रेसिपी तैयार करते हैं, एक बार जब हम उसकी जो भी चीज़ें बनानी है एक बार जब बन जाती हैं तो उसे फटाफट कुक करना चाहिए। अदरवाइज़ ऐसा होता है कि मैदा थोड़ा सा गीलापन उसमें आ जाता है और कई बार बहुत जगह से फट जाती है पूड़ियाँ। अब इसे हम कुक कर लेंगे। कुक करने के लिए मैंने एक स्टीमर लिया है, मेरे पास स्टीमर है, मैं हमेशा ये स्टीमर को यूज़ करती हूँ, पर ये स्टीमर बहुत छोटा है मेरा, हमारे फैमिली के हिसाब से मुझे ये हो जाता है। लेकिन अगर बड़ी फैमिली है और आपको ज़्यादा मोमोज़ बनाने हैं तो आप बड़ा बर्तन यूज़ कीजिए। स्टीमर को गर्म करने रख देंगे। एक कप मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब जाली में हम थोड़ा सा ऑयल डाल के इसे ग्रीस कर लेंगे। चारों तरफ़ से इसे ग्रीस करेंगे ताकि जब हम मोमोज़ इसमें रखें तो चिपके नहीं। अब इसमें हम तैयार की हुई मोमोज़ लगा देते हैं अच्छी तरह से। स्टीमर बहुत छोटा है, इसलिए मुझे दो बार इसे कुक करना होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं। मोमोज़ बनाने के लिए हमें जाली वाला बर्तन चाहिए। हम कढ़ाई में, प्रेशर कुकर में या फिर टोप में भी बना सकते हैं। ध्यान रखना है, मोमोज़ हमें जाली वाले बर्तन में ही बनाने हैं। मैंने कुछ मोमोज़ जाली में लगा दिए हैं और जाली मैंने स्टीमर के ऊपर चढ़ा दी है। ढक्कन लगा देंगे। अब इसे हम पंद्रह मिनट कुक होने के लिए रख देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे। पंद्रह मिनट हो गए हैं। ढक्कन निकाल लेते हैं। देखिए कितना अच्छा लुक्स आया है। बहुत ही अच्छे लाजवाब मोमोज़ एकदम तैयार हैं। मोमोज़ का कलर देखिए आपको समझ आ रहा होगा कि कितने अच्छे मोमोज़ तैयार हुए हैं। ख़ास बात होती है मोमोज़ बनाने में, जब हम मोमोज़ बनाते हैं तो उसकी जो पूड़ियाँ हम बनाते हैं बहुत पतली बनानी चाहिए। आप देख सकते हैं ट्रांसपेरेंट एकदम स्टफिंग आर पार दिखाई दे रही है तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होंगे, क्योंकि इसमें मैदा बहुत कम यूज़ हुआ है। ज़्यादा से ज़्यादा इसमें स्टफिंग भरी है। मोमोज़ का कलर देखिए आप समझ रहे होंगे। सर्विंग के लिए मोमोज़ एकदम रेडी है, मैंने प्लेट में लगा दिए हैं। इसे गरम-गरम ही सर्व करना चाहिए। जब भी मोमोज़ खाने का मन करे गरम-गरम बना के गरम-गरम सर्व करने चाहिए। गरम-गरम मोमोज़ खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं। मैं इसे गरम-गरम ही फैमिली के साथ शेयर करूँगी। मेरी फैमिली को गरम-गरम मोमोज़ बहुत पसंद है। मैंने गरम-गरम मोमोज़ के साथ में शेजवान चटनी शेयर की है, उसी के साथ लाल तीखी चटनी शेयर की है और उसके साथ में मेयोनीज़ मैंने शेयर किया है। मेयोनीज़ के साथ भी मोमोज़ बहुत टेस्टी लगते हैं। साथ में लाल तीखी चटनी। गरम गरम बनाइए, गरम गरम खाइए। मोमोज़ खाना किसे पसंद नहीं है, हर एक की पसंद है मोमोज़। तो आप भी बनाइए और घर पे गरम गरम मोमोज़ खाइए। चलिए मैं आपको एक मोमोज़ तोड़ के दिखा देती हूँ कि किस तरह से मैंने मोमोज़ बनाए हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही लाजवाब मोमोज़ तैयार हो गए हैं। कितनी पतली परत है उसकी बाहर की जो है ना, कितनी पतली परत हुई है, तो इसी से खाने का टेस्ट भी ज़्यादा बढ़ जाता है। पूरी स्टफिंग भरी है और जो पूड़ियाँ मैंने बनाई थी बहुत ही पतली बनाई थी, इसकी वजह से मोमोज़ बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बन गए हैं।
मोमोज़ के साथ mayonnaise और शेजवान चटनी, लाल तीखी चटनी, ये सारी चीज़ें अलग अलग फ्लेवर देती हैं और अलग अलग इसका टेस्ट होता है, जिससे कि मोमोज़ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। I hope कि आप लोगों को मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए नए व्यूअर्स। बगल में नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए। मेरी पूरी वीडियो वॉच करने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं फिर एक नई अपलोड के साथ में। तब तक के लिए आप लोग अपना बहुत ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।